Hello friends, welcome back to my youtube channel Techno Kailash. Guys, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने फ़ोन के डाटा को मैक्सिमम यूज कैसे कर सकते हैं। जैसे क्या होता है कि मान लीजिए आपके फ़ोन पे पर डे वन जी बी या टू जी बी डाटा मिलता है और वो एक घंटे में ही ख़त्म हो जाता है, आपको पता भी नहीं चलता। तो आखिर वो डाटा कहाँ से निकल जाता है आपके फ़ोन से, वो आपको पता नहीं है। तो दोस्तों इसके बारे में हम बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आप अपने फ़ोन के डाटा को मैक्सिमम यूज कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में जानने के लिए वीडियो पे अंत तक बने रहिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटे वाला बटन दबा लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर के ऑटो अपडेट को बंद करना होगा। दोस्तों इसको बंद करने के लिए आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है और ये ऊपर जो आपको थ्री लाइन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद आप देख सकते हैं ऑटो अपडेट ऐप, इसको आपको डोंट ऑटो अपडेट ऐप पे क्लिक करके इसको सेव करना है। इससे क्या होगा कि आपका जो फ़ोन का जो गूगल ऐप्स हैं या कोई भी ऐप है वो ऑटो अपडेट नहीं होगा और जब आपको किसी ऐप को अपडेट करने की ज़रूरत हो तो आप इंडिविजुअल जाके इसको अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों दूसरे नंबर की सेटिंग के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। दोस्तों सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है, इसे आप पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे दूसरे नंबर पे आपको मिल जाएगा मैनेज ऐप्स का ऑप्शन। दोस्तों मैनेज ऐप पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बहुत सारे एप्लीकेशंस देखने को मिलेंगे। अब आपको एक एक एप्लीकेशन को जिसका आप यूज नहीं करते हैं उस पर आपको सेटिंग करनी है। कैसे करनी है, मान लीजिए मैं ब्राउज़र का इस्तेमाल नहीं करता हूँ तो इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेज, इस पर आपको क्लिक करना है और ये mobile data को अनटिक करके इसको ओके करके सेव कर देना है। दोस्तों इसके बाद आपके जितने भी एप्लीकेशंस हैं सबको एक एक करके आप ऐसा करेंगे तो आपका डाटा का इस्तेमाल कम हो जाएगा। दोस्तों अगर तीसरे सेटिंग की बात करें तो तीसरे सेटिंग के लिए आपको फिर अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और दोस्तों सेटिंग्स में जाने के बाद आपको अपने फ़ोन के अबाउट फ़ोन में जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद यहाँ पे M I U I version दिया हुआ है, किसी किसी फ़ोन में इसको बिल्ड वर्जन लिखा होता है, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे सेवन टाइम्स आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप ये नीचे देख रहे होंगे, अभी कुछ आएगा देख लेना, no need you are already a developer, ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। अगर आप डेवलपर हैं तो ठीक है, नहीं है तो इसको सेवन टाइम क्लिक करना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको बैक आना है और बैक आने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है। दोस्तों एडिशनल सेटिंग में आप जाने के बाद यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन का आपको देखने को फीचर मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों इसको क्लिक करने के बाद आपको सीधे नीचे आते जाना है, नीचे आता है, नीचे आना है और यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक ऑप्शन है ड्राइंग का, दोस्तों ड्राइंग में आप जो ये विंडो एनिमेशन स्किल है इसको वन एक्स को हटा के आपको पॉइंट फाइव करना है। ये ट्रांजिशन को भी पॉइंट फाइव और ये तीसरे नंबर को भी पॉइंट फाइव। ये जो चीज़ें हैं एनिमेटेड ड्यूरेशन स्किल, ये सारी चीज़ें मतलब जो आप एप्लीकेशन ब्राउजिंग करते हैं या कोई भी वेब पेज अगर आप ब्राउज करते हैं तो जितना बढ़िया क्वालिटी से उसको दिखाता था उसकी क्वालिटी को थोड़ा सा रिड्यूस करेगा, जो आपको दिखाई नहीं देगा। मतलब जो पेज 400 के बी का होता था उसे अब 200 के बी में खोल के ये आपको दिखा देगा। मतलब ये जो डिफरेंस होगा वो आप नहीं देख पाएंगे, मतलब विजुअल नहीं होता है, वो इंटरनल सेटिंग होता है। इसको आप करके अपने डाटा को बचा सकते हैं। दोस्तों इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऐप का ऑप्शन मिल जाएगा, चलिए उसको भी ढूंढते हैं। यहाँ पे ऐप देख रहे हैं, ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पे डोंट कीप एक्टिविटी को ऑन करना है। और दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है, इसको आप नो बैकग्राउंड प्रोसेस कर देंगे। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। दोस्तों इसके बाद आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है और इसके बाद आप एक दिन इस्तेमाल करके देखिएगा कि आपके फ़ोन का जो डाटा है वो कितना कम यूज होता है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दे और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद दोस्तों।